नमस्कार दोस्तों, next9life देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे आज के इस खास वीडियो में। महाराष्ट्र में लगातार सियासी घमासान मचता हुआ दिखाई दे रहा है, जहां एक ओर शिवसेना सांसद संजय राउत पर ईडी ने अपना शिकंजा कसा हुआ है, वहीं उद्धव ठाकरे अपनी शिवसेना को बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे पर खड़े नजर आ रहे हैं। लेकिन इस बीच यहां पर एक ऐसा मुद्दा जिसे लेकर BJP और मुख्यमंत्री eknath shinde के बीच घमासान मचता हुआ दिखाई दे रहा है, और वो मुद्दा है कैबिनेट विस्तार का। जी हाँ, आपको बता दें कि करीब 35 दिन हो चुके हैं शिंदे और BJP के गठबंधन को नई सरकार बने, लेकिन अभी तक सियासी घमासान के चलते महाराष्ट्र में नए मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं हो पाया है। और यहाँ पर इसी को लेकर eknath shinde के गुट में बगावती तेवर देखने को मिल रहे हैं। जिस तरह से हमने देखा कि सियासत की लालच में शिवसेना को धोखा देकर करीब 42 विधायक शिंदे गुट में शामिल हो गए, जिसके बाद उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा दे दिया और अब महाराष्ट्र में नई सरकार बन चुकी है। आखिरकार क्यों अभी तक कैबिनेट का विस्तार नहीं हुआ है और अगर विस्तार होता है तो इससे महाराष्ट्र की सियासत पर क्या फर्क पड़ेगा, चलिए अब आपको विस्तार से बताते हैं।
महाराष्ट्र में सियासी घमासान के बीच आखिरकार अब कैबिनेट विस्तार का मुद्दा एक बार फिर से सुर्खियों में दिखता हुआ नजर आ रहा है। जी हां, नई सरकार को बने हुए 35 दिन हो गए हैं, लेकिन अभी तक भी कैबिनेट विस्तार नहीं हो पाया, जिसके चलते शिंदे गुट में लगातार सुगबुगाहट देखने को मिल रही थी, क्योंकि शिवसेना से बागी हुए 42 विधायक शिंदे गुट में शामिल तो हो गए हैं, लेकिन eknath shinde की सबसे बड़ी मुश्किल ये है कि आखिरकार कैबिनेट में किस विधायक को जगह दे और किसे नहीं। यही वजह है कि लगातार शिंदे गुट में सुगबुगाहट देखने को मिल रही है। हालांकि सियासी घमासान के बीच ये बागी 42 विधायक ये साफ कर चुके हैं कि ये उद्धव ठाकरे के पास वापसी नहीं करेंगे, क्योंकि जिन मुद्दों को लेकर बगावत की थी इन 42 विधायकों ने, वो मुद्दे अभी भी इनके वैसे ही हैं। लेकिन इस बीच जिस तरह से लगातार ठाकरे परिवार के सदस्य शिंदे से मुलाकात कर रहे हैं, खबर ये आ रही है कि शायद अब ठाकरे परिवार से भी ये मिलने वाले सदस्य नए कैबिनेट का हिस्सा बन सकते हैं। हालांकि आधिकारिक तौर पर तो कोई ऐसी खबर नहीं आई है, लेकिन चलिए अब आपको ये भी बता देते हैं कि आखिरकार कैबिनेट का विस्तार कब होगा और महाराष्ट्र के नए कैबिनेट में किस विधायक को एंट्री मिलेगी और किसका पत्ता कट जाएगा।
तो आपको बता दें कि यहाँ पर जिस तरह से महाराष्ट्र में कैबिनेट विस्तार को लेकर तस्वीर साफ हो गई है। आपको बता दें मुख्यमंत्री eknath shinde की कैबिनेट का विस्तार की तारीख यहां पर तय हो गई है। महाराष्ट्र सरकार बनने के लंबे समय के बाद BJP और शिवसेना में सरकार में मंत्रियों को लेकर अब आखिरकार सहमति बन गई है। BJP के कोटे से 8 विधायक शपथ लेंगे तो वहीं शिंदे खेमे से 7 विधायक मंत्री पद की शपथ लेंगे। लेकिन इस लिस्ट में महाराष्ट्र के पूर्ववर्ती DevendraFadnavis सरकार में मंत्री रहे कई सीनियर विधायकों का पत्ता काट दिया है। तो चलिए अब विस्तार से बताते हैं कि आखिरकार किसको क्या क्या पद मिलेगा। तो आपको बता दें कि BJP से नए कैबिनेट में जो मंत्रियों को जगह मिलेगी उनमें शामिल हैं सबसे पहले चंद्रकांत पाटिल, इसके बाद हैं सुधीर मुनगंटीवार, इसके बाद गिरीश महाजन, प्रवीण दरवेकर, राधा कृष्ण विखे पाटिल, रवि चौहान, बब्बन राव लोणीवकर, नितेश राणे। वहीं अगर आप बात करें शिंदे खेमे से जो मंत्री जिन्हें यहाँ पर जगह मिल सकती है तो इनमें सबसे पहला नाम है दादा भूसे का, इसके बाद उदय सामंत, फिर दीपक केसकर, शंभू राजे देसाई, संदीपन भुमरे, संजय सिरसाठ, अब्दुल संतारी और बच्चू कांठ यानी कि स्वतंत्र या रवि राणा। तो जिस तरह से आपने देखा कि eknath shinde के नेतृत्व वाली सरकार एक महीने में 791 सरकारी आदेश जारी कर चुकी है। वहीं इस सरकार में राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और BJP के वरिष्ठ नेता DevendraFadnavis डिप्टी सीएम हैं। फिलहाल DevendraFadnavis यहां पर जिस तरह से हैं, आपको बता दें कि महाराष्ट्र के मंत्रिमंडल में शिंदे और फडणवीस दो ही सदस्य हैं। लेकिन अब यानी कि आपको बता दें कि जिस तरह से अब कैबिनेट का गठन होगा तो इसके बाद आखिरकार अब इन मंत्रियों को यहाँ पर यानी कि BJP और शिंदे गुट के विधायकों को आखिरकार अब नए कैबिनेट में जगह मिलने वाली है। तो आपको बता दें कि महाराष्ट्र सरकार में अभी तक सिर्फ मंत्रिमंडल में दो ही सदस्य शामिल थे, वो थे खुद महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री eknath shinde और उप मुख्यमंत्री DevendraFadnavis. लेकिन अब जिस तरह से नए कैबिनेट में इन 15 विधायकों को जगह दी जा रही है। उसके बाद अब सवाल ये उठ रहा है कि बाकी विधायकों में क्या यहाँ पर फिर से बगावत देखने को मिल सकती है? सवाल बहुत बड़ा है। इसी के साथ आपको बता दें कि आखिरकार महाराष्ट्र का कैबिनेट विस्तार कब होना है, तो चलिए अब इस राज पर से भी पर्दा उठा देते हैं। तो आपको बता दें कि महाराष्ट्र का कैबिनेट विस्तार होना है 5 अगस्त को। जी हाँ, 5 अगस्त यानी कि शुक्रवार। जी हाँ, शुक्रवार को महाराष्ट्र सरकार को नए मंत्री मिल जाएंगे, जिससे सरकारी विभाग सुचारू रूप से चल पाएगा। सवाल ये उठ रहा है कि आखिरकार किस विधायक को कौन सा पद यहां पर सौंपा जाएगा, क्या जिम्मेदारी सौंपी जाएगी, और इसी के साथ आखिरकार जिन विधायकों को मंत्रिमंडल में जगह नहीं मिली है, इनका अब आखिरकार क्या अगला कदम होगा? क्या ये शिंदे के साथ बने रहेंगे या फिर उन्हें धोखा देकर उद्धव ठाकरे के गुट में शामिल हो जाएंगे?
तो जिस तरह से आपने देखा कि महाराष्ट्र में नए कैबिनेट के विस्तार को लेकर cm eknath shinde की मुश्किलें यहां पर बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। नए कैबिनेट के विस्तार के लिए रणनीति बना रहे हैं मुख्यमंत्री eknath shinde, लेकिन क्या वो रणनीति काम आ पाएगी और क्या अपने 42 विधायकों को गुट में शामिल रखने में यहां पर सफल हो पाएंगे cm eknath shinde? Comment box में अपनी राय जरूर शेयर कीजिएगा। ऐसी ही तमाम अपडेट से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए next9life।